Dare to be free, dare to go as far as your thought leads, and dare to carry that out in your life. Hello learners, how are you all? Hope you are doing great. Welcome back to our YouTube channel The Intent Learner. This is the 39th part of our idioms and phrases series. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम daily five idioms and phrases का डिस्कशन करते हैं तो चलिए देखते हैं कि हमारा आज का फर्स्ट इडम क्या है। हमारा आज का जो फर्स्ट इडम है वो है out and out. Out and out का मतलब होता है पूर्ण रूप से, कम्प्लीटली। सेंटेंस देखिए, सेंटेंस लिखा है none likes his company as he is out and out and unsocial person. इसका मतलब हुआ कि उसका साथ या उसकी कंपनी कोई पसंद नहीं करता क्योंकि वह एक असामाजिक तत्व है और पूर्ण रूप से असामाजिक असामाजिक व्यक्ति है। सेकंड देखते हैं, सेकंड है take the bull by the horns. Take the bull by the horns का मतलब होता है कि कठिनाई का साहस से सामना करना, to face a difficulty courageously. Sentence देखिए, we should not be afraid of opposition but we should take the bull by the horns. इसका मतलब हुआ कि हमें विपरीत परिस्थितियों से डरना नहीं चाहिए बल्कि हमें उन्हें साहस के साथ सामना करना चाहिए। चलिए थर्ड देखते हैं जो कि है ब्रिंग फोर्थ। ब्रिंग फोर्थ का मतलब होता है उत्पन्न करना। सेंटेंस देखिए, इसका सेंटेंस लिखा है hard work brings forth success in life. इसका मतलब हुआ कि कठिन परिश्रम जीवन में सफलता लाता है, उत्पन्न करता है। तो चलिए अब फोर्थ देखते हैं। हमारा जो फोर्थ एडम है वो है a man of parts. A man of parts का मतलब होता है मल्टी टैलेंटेड, बहुप्रतिभावान। वह व्यक्ति जो काफ़ी चीज़ें कर सकते हैं या उनको काफ़ी चीज़ में ज्ञान है या काफ़ी चीज़ें उनको आती हैं तो उनको कहते हैं मल्टी टैलेंटेड। तो सेंटेंस का देखते हैं इसका, my grandfather was a man of many parts, a talented musician, a good cook and not a bad painter. इसका मतलब हुआ कि मेरे जो दादाजी थे वो एक बहुप्रतिभावान व्यक्ति थे। और क्या-क्या उनकी प्रतिभाएं थी, तो उनकी प्रतिभाएं थी कि वो एक टैलेंटेड म्यूजिशियन थे, यानी कि प्रतिभावान गायक थे, सॉरी संगीतकार थे, और एक अच्छे बावर्ची थे और साथ ही साथ एक ठीक-ठाक पेंटर भी थे। चलिए फिफ्थ देखते हैं जो कि है कैपिटल पनिशमेंट। कैपिटल पनिशमेंट का मतलब होता है मृत्युदंड। सेंटेंस देखते हैं, जज gave him capital punishment in triple murder case. इसका मतलब हुआ कि जज ने उसे तीन तेहरे मर्डर के कारण उसको मृत्युदंड दिया। तो इस तरह से हमने आज फाइव idioms एंड phrases का डिस्कशन किया है। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल The Intent learner को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching and keep learning. Thank you.